कमानी है आगे बात करते हैं about Anushka Sharma Anushka Sharma obviously पाताल लोग से famous हो गई because उसके पहले तो she was not having any work after her marriage so ये Anushka Sharma अब एक दूसरी web series के साथ जुड़ी हुई है जिसे उसने produce किया है और इस web series का नाम है Bulbulm जिसे Netflix ने release की है और इस Bulbulm में भगवान कृष्ण और राधे मा के बारे में खराप्ट शब्दों का प्रयोग किया गया है in the translation so I really need to understand Anushka Sharma what is wrong with you what kind of people are you hiring जो खुली तोर से हिंदु भगवान और गॉड़नस का मज़ा कुड़ा रहे है उनको गालिया दे रहे है what is really wrong with your head आप क्या नशा करने नगी है because शायद आप जॉबलेस है कि आप ऐसी फिल्मों को प्रड्यूस कर रही है जो हिंदूफोबिया प्रमोट कर रहे है अब हमारी जो सरकार है center के अंदर शायद उन्होंने Anushka Sharma को बुलाया था on yoga day the ministry of ayush whatever that is their personal choice but as an Indian I feel it is a wrong choice आप किसी और को पुला सकते थे अपने yoga day promotion के लिए ना कि Anushka Sharma को because Anushka Sharma जो खुली तौर से गलत narrative spread कर रही है हमारे भगवानों को गालिया दे रही है अपने web series में दो रोजी रोटी कमाने के लिए उसको आप use करते है अपने yoga day promotions के लिए तो ये सरकार को गलत light में project करता है साथ साथ में एक और कोई feminist है जी हाँ हो इतनी प्रचलित नहीं है because उसका नाम है रिहाना